नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आज की वीडियो मीन राशि के लिए हम गुरु के राशि परिवर्तन पर लेकर के आए हैं कि जो गुरु का राशि परिवर्तन है, जो आपके लॉर्ड बनते हैं, लग्न लॉर्ड गुरु, उनका जो राशि परिवर्तन है वो थर्ड हाउस में होने जा रहा है आपके। क्या इसके लिए इसका पॉजिटिव इफेक्ट आपके ऊपर रख सक रह सकता है, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या क्या परिवर्तन ये ला सकते हैं, इस पर वीडियो मैं अच्छी तरह से आपको देने की कोशिश करूंगा। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगी, क्योंकि गुरु आपके लिए लग्नेश है और वैसे भी गुरु का गोचर सबके लिए इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि एक लंबी राशि के लिए, लंबे समय के लिए एक राशि में ये जाते हैं और उसके बाद ये जो कारक होते हैं वो बहुत अच्छी अच्छी चीज़ों के होते हैं, जैसे विवाह के होते हैं, एजुकेशन के होते हैं, हमारे ज्ञान के होते हैं, धन के होते हैं, मनी मैटर भी करता है इनके अंदर। उसके बाद फिर भाग्य के भी होते हैं, स्वास्थ्य के भी होते हैं, संतान के भी होते हैं। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्लानेट और आपके लिए तो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि लग्नेश है। तो चलिए देखते हैं क्या इसका रिजल्ट रह सकता है आपके लिए। देखिए, लग्नेश होकर के गुरु आपके थर्ड हाउस में गए हैं। थर्ड हाउस जो होता है हमारे छोटे भाई बहन का होता है, पब्लिक डीलिंग का होता है, पराक्रम का होता है, टेक्नोलॉजी भी कुछ हद तक इसके अंदर आती है। तो इन सब चीज़ों का हाउस ये होता है। गुरु जब यहाँ बैठेंगे तो यहाँ बैठे गुरु, इसका संबंध जो है आपके पराक्रम से होगा। लग्नेश का सूत्र लगेगा, ठीक है। आप थोड़ी देर के लिए भूल जाइए इस चीज़ को कि गुरु भाव हानि करते हैं, करते तो जरूर हैं, लेकिन लग्नेश होकर के थर्ड हाउस में बैठे हैं, पराक्रम में ये आपकी वृद्धि कर सकते हैं, क्योंकि लग्नेश जहां बैठता है उस भाव की वृद्धि करता है, तो पराक्रम में वृद्धि आपका होता हुआ नजर आ रहा है। सेल्फ कॉन्फिडेंस हो सकता है थोड़ा आपका बढ़े, या सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं, पराक्रम को थोड़ा सा बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं। क्योंकि देखिए, आप मीन राशि वाले जो होते हैं, एक तो राहु का गोचर लग्न पे है, आप स्ट्रेस थोड़ा सा ज़्यादा लेते भी हैं क्योंकि सेंसिटिव राशि होती है, इनोसेंट राशि होती है। मीन राशि एक शांत स्वभाव की राशि होती है, ईश्वर को मानने वाली होती है और सेंसिटिव होती है, थोड़ी थोड़ी बातों पे परेशान होती है। अच्छी राशि, अच्छे नेचर के लोग होते हैं मीन राशि वाले। भगवान के, ईश्वर का कहीं ना कहीं प्रतिनिधि इनको कहा जाता है दुनिया में मीन राशि वालों को, क्योंकि शांत स्वभाव के होते हैं और अच्छे विचार के भी होते हैं और ईश्वर को तो जैसा मैंने बताया मानते ही हैं। तो उन सब चीज़ों में आपकी कमी आ सकती है। राहु लग्न पर है, राहु की रेमेडी जरूर करिएगा, राहु की रेमेडीज भी अंत में मैं बताऊंगा। लेकिन गुरु यहां पर बैठा आपके स्ट्रेस को कम कर सकता है, थोड़ा सा सेल्फ कॉन्फिडेंस और पराक्रम को बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है। छोटे भाई बहन से संबंधित के साथ अगर मिलकर काम कर रहे हैं तो वहां पे आपको बेनिफिट रह सकता है, ये चीज़ें दिखाई दे रही है। फिर देखिए, गुरु की दृष्टि पड़ेगी पांचवी सेवंथ हाउस पे। सेवंथ हाउस हमारे मैरिज का होता है, बिजनेस का होता है, डेली वेजेस का होता है। तो अगर मैरिज लाइफ में कहीं परेशानी आ रही है तो वो कम होती हुई दिखाई देगी। अगर मैरिज का योग आपका नहीं बन रहा है तो मैरिज इस पीरियड में हो सकता है, हालांकि डिपेंड करेगा आपकी कुंडली में भी बाकी ग्रह की सेवंथ हाउस की सबकी पोजीशन कैसी है, ये तो मैं सिर्फ गोचर के आधार पर बता रहा हूं। तो इस संभावना जरूर बढ़ाएंगे गुरु आपके मैरिज होने का। अगर नहीं हो रहा है, मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम चल रहा है, तो उसको यहाँ पे कम करते हुए गुरु दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि गुरु की दृष्टि में अमृत है, जहां देखते हैं वहां भला, वहां का भला करते हैं।
उसके साथ साथ अगर बिजनेस में ज़्यादा परेशानी आ रही है, बिजनेस पार्टनर के साथ आपका विवाद चल रहा है, तो बिजनेस में परेशानियों को कम करते हुए, बिजनेस में थोड़ा ग्रोथ देते हुए आपको ये दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि योग कारक होते हैं और दृष्टि डल पड़ रही है, तो बिजनेस में आपको ग्रोथ दे सकते हैं, बिजनेस आपका बढ़ा सकते हैं। पार्टनर के साथ अगर बिजनेस पार्टनर के साथ भी कहीं आर्ग्यूमेंट और लड़ाई की स्थिति है तो उसको खत्म करते हुए ये नजर आ रहे हैं। उसके बाद देखिए जो गुरु की दृष्टि पड़ेगी सातवीं भाग्य भाव पर पड़ेगी, नौ नौवीं दृष्टि, सातवीं दृष्टि जो इनके नवम स्थान पर पड़ेगी, भाग्य के कारक गुरु होते हैं। भाग्य के कारण अगर कोई काम अटका हुआ है तो वो काम आपका बन सकता है। और उसके साथ साथ धर्म में आपकी रुचि ये बढ़ाएंगे क्योंकि नाइन्थ हाउस पे इनकी दृष्टि जाएगी। उसके साथ साथ आपके पिता पिता का भी कुछ हद तक घर होता है, ये पिता को भी प्रभावित कर सकते हैं, कुछ अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं। और गुरु की उसके बाद जो दृष्टि पड़ेगी वो आपके पड़ेगी एलेवेंथ हाउस पे, नौवीं दृष्टि जाकर के पड़ेगी। एलेवेंथ हाउस पे जो गुरु की दृष्टि पड़ेगी, एलेवेंथ हाउस हमारे बड़े भाई बहन का होता है, इनकम का यानी प्रॉफिट का होता है, आय का होता है, तो आपकी आय में वृद्धि कर सकते हैं गुरु। ये जो गोचर है आपकी आय में, इनकम में वृद्धि करता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि यहाँ सेवंथ हाउस पे भी दृष्टि है और एलेवेंथ हाउस पे भी दृष्टि है। तो बड़े भाई बहन से आपको सहयोग की प्राप्ति हो सकती है, अगर चांसेस है मिलने का सहयोग तो वहाँ मिल सकता है, अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो वहाँ वहाँ पे आपको सफलता मिल सकती है। इनकम आपका बढ़ा सकते हैं, इनकम बढ़ने के चांसेस अच्छे हैं, प्रॉफिट होने के चांसेस अच्छे हैं। देखिए ये एक गुरु की गुरु, गुरु का गोचर आधारित परिणाम है। इसके साथ साथ बहुत सारी चीज़ें मैटर करती हैं, क्योंकि सिर्फ गोचर से हमारा प्रेडिक्शन नहीं हो सकता। आपकी कुंडली में सभी ग्रहों की क्या पोजीशन होती है, महादशा किसकी चल रही है, अंतर्दशा किसकी चल रही, इन सब बातों पे चीज़ें निर्भर करती है और बाकी ग्रहों का भी गोचर होता है। तो अपनी कुंडली भी एक बार जरूर दिखाइए, हमसे दिखाना चाहें वीडियो डिस्क्रिप्शन में WhatsApp नंबर आपको मिलेगा, वहाँ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके साथ देखिए शनि यहाँ पर बैठे हैं, आपको शनि की साढ़े साती आपको चल रही है। अभी आपके लिए जो समय है वो आप शनि की रेमेडीज़ और राहु की रेमेडीज़ को करते रहिए, क्योंकि मैं बिना कुंडली देखे इतना ही बता सकता हूं। तो शनि की रेमेडीज़ में आप हनुमान चालीसा का जरूर पाठ करें, क्योंकि मंगल भी आपके लिए योगकारक होता है, नवम हाउस का भाग्य भाव का मालिक होता है। तो हनुमान चालीसा के पाठ से आपका मंगल भी स्ट्रांग होगा और शनि के पीड़ा में भी आपको कमी आएगी। तो हनुमान चालीसा का पाठ करिए। राहु के लिए थोड़ा शिव जी की आराधना कर लिया कीजिए, शिव चालीसा का पाठ कर लीजिए, रुद्राष्टकम का पाठ कर लीजिए, ये सब चीज़ें आप कर सकते हैं। बाकी आपके सभी ग्रहों की स्थिति और कुंडली में महादशा किसकी चल रही है, अंतर्दशा किसकी चल रही है, मैंने जैसा बताया वो सारी चीज़ें भी एक बार देखना जरूरी होता है। तो अगर इंटरेस्टेड हो तो आप कुंडली भी जरूर दिखा लीजिएगा। रेस्ट वीडियो अच्छी लगी हो लाइक शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.